नमस्कार दोस्तों and welcome back to my channel first investment. So दोस्तों, आज हम लोग अपना सारा बेसिक स्टार्ट करने वाले हैं, जो कि मैंने आप लोगों को बताया था। हम एक कम्युनिटी प्लेटफॉर्म लेकर आ रहे हैं जहां पर मैं आप लोगों को अपनी प्रोवाइड करवाऊंगा अपने कोर्सेस और सारी चीज़ें, आपके जो डाउट सेशन होते हैं और एक पर्टिकुलर एक ग्रुप होना चाहिए। तो यहाँ से हमारी अब जर्नी स्टार्ट हो रही है। तो मैं दो तीन वीडियोस इसके ऊपर बनाऊंगा कि मैं क्या-क्या कर रहा हूँ, कैसे स्टार्ट कर रहा हूँ, कि आप लोगों को मेरी हर अप टू डेट पता चलती रहे। तो ये सबसे पहली वीडियो है, इसमें मैं आप बताऊंगा कि हम लोग किसके थ्रू सारा काम करेंगे और किस किस तरीके से मैं आप लोगों को क्या-क्या चीज़ें प्रोवाइड करवाऊंगा। और डेफिनेटली ये चार महीने के अंदर, ये साल ख़त्म होने से पहले पहले हम लोग इस कम्युनिटी को बहुत बढ़िया बना लेंगे और हर जगह से लोग इस पे जुड़ना चाहेंगे। ये अकेले मैं नहीं कर पाऊंगा, ये सबको करना पड़ेगा, इसीलिए मैं सब लोगों का साथ चाहता हूँ। अगर आप लोग मेरा साथ चाहते हैं, अगर आप लोग हम लोग एक कम्युनिटी की तरह काम करना चाहते हैं, तो हम लोगों को एक साथ होना पड़ेगा। तो मैं आप लोगों को बता देता हूं मैं क्या-क्या चीज़ें प्रोवाइड करवाऊंगा, किसके थ्रू हम काम करेंगे, क्या है। डिस्कॉर्ड के बारे में मैंने आप लोगों को बताया था, तो मैंने थोड़ी बहुत रिसर्च करी तो मुझे पता चला, मैं उसके बारे में भी आपको बताता हूँ, उसके थ्रू हम कैसे काम करेंगे। कोर्सेज पे मैं क्या-क्या चीज़ें प्रोवाइड करवाने वाला हूँ, plus stock specific related queries आपकी जो हमेशा आती है मेरे कमेंट सेक्शन के अंदर, बहुत सारे लोग पूछते हैं कि हमने ये होल्ड कर रखा है या हमारा पोर्टफोलियो है, या अगर हमने ये रखा हुआ है तो रिव्यू कर दीजिए, बता दीजिए, तो वो सारी चीज़ें भी होंगी। और जो स्टॉक्स मैं बाय करता हूँ वो भी आप लोगों को बताया जाएगा। तो ए टू जेड एक ही प्लेटफॉर्म पे सारा आएगा, वीडियो सेशन के थ्रू होगा, हम वेबिनार्स लेंगे, जूम मीटिंग के थ्रू भी करेंगे और वॉइस के थ्रू भी आप इस पे अपनी सारी क्वेरीज और अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हो। तो सारा कुछ एक ही जगह में लेकर आ रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूं कि हम लोग प्रोवाइड क्या-क्या करवाएंगे, उसके बाद हम सीधा डिस्कॉर्ड के चैनल पे चलते हैं जो कि कुछ इस तरीके का दिखता है, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि हम लोग कोर्स में क्या-क्या प्रोवाइड करवाएंगे। सो देख सकते हैं, मैं आपको बता देता हूं, इसमें मैं आप लोगों को सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज बता देता हूं कि बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है। बेसिक नॉलेज होनी चाहिए आप लोगों को टेक्निकल एनालिसिस पे, बेसिकली मतलब कैंडल स्टिक्स क्या होते हैं, कैंडल क्या होती है, हाई लो क्या होता है, ओपन और क्लोज क्या होता है, बेसिकली ये थोड़ी बहुत चीज़ें, और टर्मिनोलॉजी पता होना चाहिए। मतलब आपको मैं क्या बताऊं, टर्म्स पता होना चाहिए टेक्निकल एनालिसिस के, सपोर्ट या रेजिस्टेंस क्या होता है, बनाने की बात नहीं कर रहा, मतलब पता होना चाहिए कि क्या होता है, ठीक है। तो थोड़ी बहुत बेसिक चीज़ें पता होंगी तो फिर हम लोग स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि मैं बेसिक कवर नहीं करवाऊंगा। हम सीधा अपने पैटर्न्स, अपने जो हमारे हार्मोनिक और क्या प्राइस एक्शन पैटर्न्स होते हैं, उन सारी चीज़ों के ऊपर चलेंगे। और बियॉन्ड जो टेक्निकल एनालिसिस होता है, जैसे रिस्क मैनेजमेंट हो गया, ट्रेडिंग साइकोलॉजी हो गई, ट्रेडिंग प्लान्स हो गए, तो वो सारी चीज़ों को भी हम कवर करेंगे, ठीक है। तो ये लॉन्ग जर्नी है, एक महीने में अगर आप सोचोगे कवर हो जाएगा तो ऐसा नहीं होगा, हल्के हल्के पोर्शन को कवर होगा और उसके ऊपर डेप्थ एनालिसिस और पूरी तरीके से उसको हम लोग कवर करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूं कि हम लोग सबसे पहली चीज क्या कवर करेंगे।
ट्रेंड लाइंस, कैसे ट्रेंड लाइंस को ड्रॉ करा जाता है, ठीक है। बेसिकली सबसे ज़्यादा लोगों को कंफ्यूजन आती है ट्रेंड लाइंस ड्रॉ करने में। वो लोग सोचते हैं कि हमें बिल्कुल परफेक्ट ट्रेंड लाइन बनानी चाहिए, हर जो विक होती है उसको कनेक्ट करते हुए या फिर बॉडी को कनेक्ट करते हुए बहुत लोगों को दिक्कत आती है, तो वो सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पर सॉल्व करी जाएंगी। दूसरी बात आता है सपोर्ट और रेजिस्टेंस, किस तरीके से सपोर्ट और रेजिस्टेंस बनाया जाता है, ठीक है। थर्ड चीज आती है डबल टॉप्स डबल बॉटम, ठीक है, double tops and double bottom. Fourth चीज आती है, देखिए यहाँ पर आप लोगों को थोड़ा सा समझने में दिक-, लिखने में दिक्कत हो रही होगी, अगली वीडियो में मैं पूरा एक चार्ट बना दूंगा जिस पर आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हो गया। उसके बाद हम बात करेंगे रेक्टेंगल्स एंड चैनल्स के बारे में। ये सारी चीजें जो मैं आप लोगों को यूट्यूब पे दो सालों से बता रहा हूं वही सारी चीजें कवर करेंगे। देखिए मल्टीपल एनालिसिस करना, बार बार चार्ट्स में ये भी लगा दो, ये भी लगा दो, ये भी लगा दो, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं। सिंपल एनालिसिस करेंगे और डेफिनेटली अगर वो एनालिसिस आप ये लोग सीख गए तो चाहे अगर आपको फॉरेक्स में करना हो, चाहे आपको क्रिप्टो करेंसीज में करना हो, चाहे आपको गोल्ड या सिल्वर में काम करना हो, किसी में भी आप काम कर सकते हो, किसी में भी अगर आप ये पर्टिकुलर चीज़ें सीख गए। और मैं बताऊंगा कि कौन से पैटर्न्स कौन से पर्टिकुलर सेगमेंट में ज़्यादा यूज़ होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको फॉरेक्स पे बताऊं तो फॉरेक्स पे फ्लैग पैटर्न बहुत ज़्यादा जेन्युइन और रेक्टेंगल पैटर्न्स बहुत ज़्यादा जेन्युइन होते हैं जो डेफिनेटली हमारे टारगेट्स तक मीट करते हैं। कमोडिटी में थोड़ा अलग होता है और गोल्ड को बाय करने का सबसे बेस्ट टाइम क्या होता है वो सारी चीज़ें आपको बताई जाएगी। हर एक हफ्ते में तीन दिन एक ऐसा टाइम आता है और वो टाइम पीरियड भी बताऊंगा कितने बजे वो ऐसा पीरियड आता है कि बेस्ट बाय बनता है गोल्ड में। तो वो सारी चीज़ें हम लोग कवर करेंगे और आप लोगों का साथ मिलेगा तो डेफिनेटली ये जो कम्युनिटी है वो बहुत ऊपर तक जाएगी, ठीक है। अब आते हैं हम लोग इसके बाद फ्लैग पैटर्न्स पे। फ्लैग एंड पीनट पैटर्न्स होते हैं, ठीक है। फ्लैग एंड पीनट पैटर्न है, आपको नोट करने की जरूरत नहीं है, मैं अगली वीडियो पे एक अच्छे से एक चार्ट बना के आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है। सिक्स्थ हो गया हार्मोनिक पैटर्न्स। हार्मोनिक पैटर्न्स होते हैं, मैं आप लोगों को बता देता हूं हार्मोनिक पैटर्न्स के बारे में। मैंने ज़्यादातर वीडियोस नहीं बनाई है, मैं बहुत पहले बनाता था, बट बहुत लोगों को कंफ्यूजन होती थी कि हम लोगों को समझ नहीं आते पैटर्न्स, तो आप सिंपल पैटर्न्स पे आइए, तो इसलिए फिर मैं प्राइस एक्शन पैटर्न्स पे आ गया। बट हार्मोनिक पैटर्न्स एक रिलायबल पैटर्न्स होते हैं, रेयरली बनते हैं, बट अगर बनते हैं तो टारगेट तो मीट करना ही है इन्हें। इन पैटर्न्स के अगर बारे में मैं आप लोगों को बताऊं थोड़ा बहुत तो मैं यहां से हटा देता हूं। हार्मोनिक पैटर्न्स के अंदर आ जाता है गाटले, नाम से आप कंफ्यूज मत होइएगा, गाटले हो गया, बटरफ्लाई पैटर्न हो गया, ठीक है। थर्ड हो गया बैट पैटर्न, फोर्थ हो गया A B equals to C D pattern, fifth हो गया क्रैब पैटर्न, सिक्स्थ हो गया साइफर पैटर्न, ठीक है, एंड सेवेंथ हो गया शार्क पैटर्न। इसके अलावा भी पैटर्न्स हैं, बट यही सात पैटर्न्स हैं जो जनरली बनते हैं और इन्हीं पे हम लोग ट्रेड करेंगे। हमें ज़्यादातर पैटर्न्स के ऊपर जाना नहीं है, ऐसे तो बहुत सारे पैटर्न्स इंडिकेटर्स होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, उनका यूज़ अगर नहीं है तो हम लोगों को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। कभी भी अपना एक्स्ट्रा नॉलेज पाने के लिए जो नॉलेज की रिक्वायरमेंट है उसी में ध्यान दो। एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा करते रहोगे, अगर लोग यही करते हैं कि एक बिजनेस खोल लिया तो उसके साथ चार और खोल लेते, संभलता नहीं है तो जो मेन बिजनेस है वही बंद करना पड़ जाता है, ठीक है। तो हल्के हल्के आगे बढ़ेंगे और हमारी कम्युनिटी डेफिनेटली अच्छा करेगी, ठीक है। ये पैटर्न्स हार्मोनिक पैटर्न्स के अंदर आ गए। प्राइस एक्शन के अंदर तो आप सब लोगों को पता ही है कि कौन से कौन से पैटर्न्स इंक्लूड होते हैं। Head and shoulder, wedge pattern, cup and handle, flag pattern, rectangles, triangles, symmetrical triangle हो गया, ये सारी चीजें होती हैं। अब इसके बाद अगर मैं आप लोगों को बताऊं बियॉन्ड टेक्निकल एनालिसिस, तो बियॉन्ड टेक्निकल एनालिसिस पे आ जाता है रिस्क मैनेजमेंट, ठीक है। रिस्क मैनेजमेंट के बारे में हम बात करेंगे। ट्रेडिंग प्लान्स कैसे बनाना है, किस तरीके से अपना ट्रेडिंग प्लान होना चाहिए, वो पूरी बात होगी। दूसरी बात, स्टॉक सिलेक्शन कैसे करा जाता है, ठीक है, स्टॉक्स को कैसे सिलेक्ट करना है वो पूरी बात देखी जाएगी। उसके बाद आता है ट्रेडिंग साइकोलॉजी, किस तरीके से अपनी साइकोलॉजी को यूज करके हमें अपने ट्रेड्स को लेना है, ठीक है। उसके बाद हम देखी जाएगी पोजीशन साइजिंग, ठीक है, पोजीशन साइजिंग देखी जाएगी, अपनी कैपिटल को किस तरीके से सेफ रखना है और वो सारी चीजें देखी जाएंगी। और सिक्स्थ के अंदर आ गया मैक्रो और माइक्रो फैक्टर्स, ठीक है, मतलब इंडिया के बाहर ऐसा क्या चल रहा है, जैसे जीडीपी का आ जाता है, उसके बाद हम देखते हैं अनएम्प्लॉयमेंट का इंडिया यूएस पे आता है तो उसका इफेक्ट क्या पड़ता है, चाइना के डाटा से क्या इफेक्ट पड़ता है, इंडिया में ये जो नई नई चीज़ें आती रहती हैं, आरबीआई की पॉलिसी आ गई या मॉनेटरी आ गई, ये बहुत सारी चीज़ें आती रहती हैं, कभी कोई न्यूज़ आ गई तो उनसे हमारी मार्केट पे अगले दिन क्या पड़ने वाला है, तो वो सारी चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे। ए टू जेड यहाँ पे इस कम्युनिटी पे सब कुछ होगा, सब कुछ, ठीक है। फंडामेंटल्स को छोड़ के वो मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि हम लोग प्योरली टेक्निकल में करते हैं। देखो अगर मैं आप लोगों को बताऊं शेयर्स पे, तो शेयर्स पे फंडामेंटल्स का यूज हो जाता है, बट क्या फॉरेक्स पे फंडामेंटल्स का यूज होता है? उसके अगर हम यूएस और आईएनआर के बीच में अगर हम लोग यूएस डॉलर और आईएनआर का हम लोग ट्रेड लेना चाहते हैं तो मैं उसकी कौन सी कंपनी सर्च करूंगा, उस पर तो हम लोग टेक्निकल्स के ऊपर ही ध्यान देंगे। गोल्ड की कौन सी कंपनी है जिस पर मैं जाके सर्च करूंगा कि मुझे गोल्ड बाय करना है या नहीं करना, सारा कुछ टेक्निकल है। क्रिप्टो करेंसीज आने वाले तीन साल में बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है, ग्रोथ होने वाली है। मैं उसके ऊपर पर्सनली अब रिसर्च करना शुरू कर रहा हूँ और मैं उस पर खुद भी ट्रेड लेने वाला हूँ। एप्पल हो गया, फेसबुक हो गया, वो खुद की अपनी क्रिप्टो करेंसीज बना रहे हैं। तो गाइस वो भी एक बहुत बढ़िया अपडेट आने वाला है और उसके ऊपर भी हम सारी बातें करेंगे, ठीक है। ए टू जेड सारी चीज़ों की बेसिक रिक्वायरमेंट मैंने आपको बता दी है।
कैंडल स्टिक्स के बारे में थोड़ा बहुत पता होना चाहिए क्या होते हैं, और बेसिक टर्मिनोलॉजी पता होनी चाहिए, टर्म्स पता होने चाहिए, ठीक है। इसके साथ साथ मैं क्या और प्रोवाइड करवाने वाला हूँ, जो मैंने आप लोगों को बता दिया था, आपके सारे स्टॉक क्वेरीज के रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे, जो भी आप लोग बाय करते हैं, अगर आपको उस पर डाउट आता है कि मैंने ये बाय कर रखा है, मैं क्या करूँ, एग्जिट पोजीशंस, वो सारी चीज़ें आपकी क्लियर होंगी। अब सीधा चलते हैं डिस्कॉर्ड पे। देखिए गाइस, आप लोगों को पता है कि टेलीग्राम का जो चैनल होता है, जो भी ग्रुप्स हम बनाते हैं, एक ग्रुप अगर मैंने आपका बना दिया, जैसे व्हाट्सएप पे एक हमने ग्रुप बना लिया या हमने टेलीग्राम पे ग्रुप बना लिया, तो क्या होता है उस ग्रुप में अगर कोई बात कर रहा होता है कि इस हमने ये इक्विटी पे ये स्टॉक बाय कर रहा है, कोई बात कर रहा होता है फ्यूचर्स के बारे में, कोई बात कर रहा है ऑप्शंस के बारे में, किसी को पूछना है कि गोल्ड का क्या हाल है, कोई पूछना चाहता है कि फॉरेक्स में हम लोग क्या करें, किसी के डाउट्स क्लियर करने वाले होते हैं, कोई अपने चार्ट्स भेजते रहते हैं, तो वो जो पूरा ग्रुप है ना, वो बहुत मतलब एक तरीके से समझना मुश्किल हो जाता है। हम लोग बार बार स्क्रॉल करते रहेंगे, यार इसके ऊपर क्या है, ये इसके ऊपर बात कब हुई थी, इसके ऊपर बात कब हुई थी, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट्स हो जाती है। और उसी ग्रुप में मैं अगर आप लोगों को पढ़ाऊंगा भी तो, तो और ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी, ठीक है। तो उसी के चक्कर पे मैं ये लेकर आया हूँ डिस्कॉर्ड। सिर्फ आपको क्या करना है, अपने मोबाइल फ़ोन पे से डाउनलोड कर लेना है, बहुत ईजी एप्लीकेशन है। मैं अभी खुद सीख रहा हूँ, मैंने कल थोड़ी बहुत यूट्यूब वीडियोस देखी तो मेरे को समझ में आया, तो अभी भी मैं सीख रहा हूँ, दो तीन दिन का और काम है, उसके बाद हम स्टार्ट करना शुरू कर देंगे, ठीक है। अब इस पे क्या है, इस पे सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ, इस पे है सर्वर्स, ठीक है। ये जैसे पहला सर्वर ये है, दूसरा सर्वर ये है, मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। हाँ, ये दो सर्वर्स हैं। एक सर्वर अगर मैं बनाता हूं तो सर्वर के अंदर मैं मल्टीपल चैनल्स बना सकता हूं, ठीक है, मल्टीपल ग्रुप्स बना सकता हूं। अब मैंने टेलीग्राम पे चार ग्रुप बना दिए, तो वो चार ग्रुप अलग-अलग शो करेंगे आपको। क्या, आपके पास कभी और कोई मैसेज आ गया तो वो ग्रुप नीचे चला गया, तो बहुत ज़्यादा न्यू कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है, ठीक है। तो इसी के अंदर एक सर्वर के अंदर मल्टीपल ग्रुप्स बना सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल एक सर्वर ये है, इसमें मैंने बना दिया इक्विटी कैश, तो मतलब हम यहां पर जितनी भी बात करेंगे वो इक्विटी कैश से रिलेटेड बात करेंगे, जो भी स्टॉक्स होते हैं। यहां पर हम सारे फ्यूचर एंड ऑप्शन से रिलेटेड बात करेंगे, यहाँ सारी कमोडिटी से रिलेटेड बात करेंगे। आपको क्या करना है, सिर्फ इस पर क्लिक कर देना है, सीधा आपका वो जो ग्रुप है वो आ जाएगा सामने, और आप जाके उस पर सारी अपनी डिस्कशंस कर सकते हो, और जो हमारी डिस्कशन हो रखी है उसको भी आप जाके देख सकते हो, ठीक है। फॉरेक्स के बारे में हम बात कर सकते हैं, क्रिप्टो करेंसीज के बारे में बात कर सकते हैं। देख सकते हो कि आप लोग देखते हो कि हमारे इंस्टाग्राम पे मैं बहुत ज़्यादातर मीम्स भी लेकर आता हूँ, हंसी मजाक वाली चीज़ें होती हैं वो भी हम इधर कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट सर्वर मैं बना सकता हूँ कोर्स से रिलेटेड, कोर्स से रिलेटेड फिर हम लोग वहां पर सीख सकते हैं फ्लैग पैटर्न के ऊपर। एक पर्टिकुलर ग्रुप होगा फ्लैग पैटर्न पे, वहां पर मैं अपनी वीडियोस अपलोड करूंगा, जूम मीटिंग की रिकॉर्डिंग्स आपके साथ अपलोड करी जाएंगी, और उसी फ्लैग पैटर्न के ग्रुप के अंदर एक और ग्रुप होगा जिसके अंदर हम अपने सारे चार्ट्स को शेयर करेंगे।
आप अपने करोगे, मैं अपने करूंगा, तो एक ग्रुप के अंदर सब कुछ हो जाएगा, ठीक है। अलग ग्रुप बन जाएगा फ्लैग पैटर्न का, अलग ग्रुप बन जाएगा हेड एंड शोल्डर का, और अगला बन जाएगा स्टॉक्स रिलेटेड डाउट का। स्टॉक्स ये सारा कुछ आपको इधर ही मिल जाएगा। आपको मल्टीपल चैनल्स हमें बार बार टेलीग्राम पे बनाने पड़ते हैं ना कि मैंने एक बना दिया कि एक फ्लैग पैटर्न का ग्रुप हो गया, एक उसका ग्रुप हो गया, तो मल्टीपल ग्रुप्स बन जाते हैं। यहाँ पर आपको सारी चीजें एक ही जगह प्रोवाइडेड होंगी, ठीक है। वॉइस चैनल का ग्रुप बना सकते हैं हम कि आप अपने वॉइस के थ्रू सारी एक्सप्लेनेशन बता सकते हो, सिखा सकते हो, वॉइस के थ्रू हम बात कर सकते हैं एक दूसरे से, सारा कुछ क्लियर कर सकते हैं। और stocks I am buying A to Z सारी चीजें यहाँ पर आप लोगों को प्रोवाइड हो जाएंगी। अगर आपको देखना है कि यार मेरे किसी ने यहाँ पर जैसे हम स्टॉक स्पेसिफिक रिलेटेड बाय किसी ने हैशटैग करके एक मैसेज डाला, हैशटैग रिलायंस, रिलायंस पे उसने कोई बात बताई, ठीक है। अब आपको देखना है कि यार रिलायंस में अभी तक कोई बात हुई है, तो यहाँ पर आप सर्च पे जाके रिलायंस सर्च करेंगे तो जितनी भी रिलायंस की बात हुई है वो सारी चीजें आपको प्रोवाइड हो जाएंगी। बिल्कुल इजी एक्सेस इंफॉर्मेशन आप लोगों को प्रोवाइड होगी। और ये कम्युनिटी सर्वर बहुत बढ़िया हो सकता है। अभी मैंने ये देखा नहीं है कि पीपल को कैसे ऐड करना है, इनवाइट करना है। मैं इसके ऊपर ऑप्शन के ऊपर जाने वाला हूँ और मैं चेक करूंगा कैसे इनवाइट करना है। हल्के हल्के समझ रहे हैं, देखिए सारा साथ आप लोगों का मिलेगा तो हम लोग बहुत अच्छे से बन जाएंगे। और यहाँ पर अगला एक बनाया जाएगा एडमिन का, मुझे बताया गया था एक एडमिन का जहां पर सिर्फ मैं अपलोड कर सकता हूं। उसके अलावा एक बनाया जाएगा जहां पर हम सब लोग एक ग्रुप डिबेट कर सकते हैं, ठीक है। एक ग्रुप बनाया जाएगा जहां पर सब लोग डिबेट कर सकते हैं। एक ऐसा चैनल होगा जहां पर सिर्फ मैं भेज सकता हूं। तो वो सारी चीजें होंगी एक ही सिस्टम के अंदर, एक ही लेवल्स के अंदर यहाँ सब कुछ प्रोवाइड हो जाएगा। एक ऐप के अंदर आपको ये सारा कुछ प्रोवाइड है, ठीक है। फ्री ऑफ कॉस्ट है आप लोगों के लिए भी, मेरे लिए भी। तो जनरली हम सब कुछ यहाँ पर कर सकते हैं ए टू जेड, ठीक है। तो ये मैं सारी चीजें लेकर आ रहा हूं। अगर अभी तक जो मैंने आप लोगों को बताया कोर्स प्लस जो भी आप लोगों के स्टॉक्स रिलेटेड डाउट होते हैं, जो भी आप लोग कमेंट सेक्शन के अंदर पूछते हैं वो यहाँ पर आप पूछ सकते हैं। दूसरी बात स्टॉक्स I am buying, ठीक है, ये सारी चीजें आप अपनी जो नॉलेज है, अपने चार्ट्स की नॉलेज है वो यहाँ पर शेयर कर सकते हैं। सारे एक दूसरे के जो डाउट्स होते हैं वो आप लोग क्लियर कर सकते हैं। ए टू जेड एक कम्युनिटी बन के हम लोग अगर काम करेंगे तो डेफिनेटली बहुत पीपल ज्वाइन हो जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। तो अगर अब आप लोगों के मन में कोई और डाउट है कि मैं कोई और नई चीज़ें भी लेकर आऊँ, कि मैं ये ये वाली चीज़ भी लेकर आ सकता हूँ, इसमें जोड़ सकता हूँ, तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताइए कि मैं मतलब कोई नई चीज़ भी इसके अंदर अपडेट कर सकता हूँ। तो अपने कमेंट सेक्शन के अंदर मुझे अपने डाउट्स बताइए कि क्या-क्या मैं नए-नए चेंजेस कर सकता हूँ और क्या-क्या नए-नए फीचर्स ऐड कर सकता हूँ। और भी कोई डाउट्स है तो प्लीज़ मुझे नीचे बताइए और अपना सपोर्ट दीजिएगा। इस वीडियो को हर जगह शेयर करिएगा, जो बंदा सीखना चाहता है, जो बंदा समझना चाहता है। अगर मैंने आप लोगों के सारे कमेंट्स पढ़े जो आपने मैंने पिछली वीडियो बनाई थी, उस पर सब लोगों ने अपने प्राइस मुझे बताया कि किस किस तरीके के प्राइस होने चाहिए थे। तो मैं सबसे पहले डिसाइड कर रहा था कि जो स्टॉक स्पेसिफिक रिलेटेड डाउट्स होते हैं आप लोगों के, उसके प्राइस अलग रखूं, जो स्टॉक्स मैं बाय करता हूं वो मैं आप लोगों को बताऊं, उसके चार्जेस मैं अलग लूँ और कोर्स के अलग लूँ। बट अब मैं वो नहीं कर रहा, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है कि एक एक बंदे से तीन तीन तरीके के चार्जेस लिए जाएँ।
तो मैं ये तीनों को एक ही चार्ज में इंक्लूड कर दूंगा, वो हर महीने चलेगा, तो वो ज़्यादातर होगा, वो मैं अभी डिसाइड कर रहा हूँ, जो मेरी एक मतलब जिनके साथ मैं अभी बात कर रहा हूँ मैं उनसे डिसाइड कर रहा हूँ जो आ, उनके और मेरे लिए सही बैठेगा और जो आप लोगों के साथ में बैठेगा, हम वो प्राइस डिसाइड कर लेंगे। तो अगली वीडियो तक मैं वो प्राइस का और इनवाइट कैसे करना है वो सारा कुछ भी लेकर आ जाऊंगा, ठीक है। तो इस वीडियो को नीचे सपोर्ट दीजिए, जितना शेयर कर सकते हैं करिए, और अगर आप लोग शेयर करते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर करिए कि मैंने ये शेयर करी है वीडियो, तो मुझे पता चले कि आप लोग मुझे सपोर्ट कर रहे हैं। सो गाइस, ये सपोर्ट मेरे साथ साथ आप लोगों को अपने आप को भी करना होगा, क्योंकि ये ग्रुप मेरे अलावा आप लोगों का भी है, ठीक है। इसी से हमारी कम्युनिटी एक इंक्रीज होगी। एक प्लेटफॉर्म के अंदर हम हर चीज़ का यूज़ कर सकते हैं। देखिए हल्के हल्के अभी हम सिर्फ इंडियन स्टॉक्स कैश के बारे में बात करेंगे, फिर हम लोग हल्के हल्के कमोडिटी में आएंगे, फॉरेक्स में आएंगे, क्रिप्टो में आएंगे, यूएस मार्केट्स में भी आ सकते हैं हम, एशियन मार्केट्स में भी आ सकते हैं, हर जगह हम लोग अपनी रीच बढ़ा सकते हैं। आप लोग इतने लोगों से मिलोगे ना, आपका ही बेनिफिट है। आप लोग इतने नए नए ट्रेडर्स इन्वेस्टर्स से मिलोगे जो आप लोगों को ऐसी ऐसी चीज़ें बताएंगे इसी प्लेटफॉर्म के अंदर जो आपके लिए नॉलेजेबल होगी, और इन दी एक छः महीने के अंदर, तीन से छः महीने के अंदर आप ऐसे ट्रेडर बन जाओगे कि आपको किसी की ज़रूरत नहीं है। आप अपनी खुद की एनालिसिस कर सकते हो, अपना खुद का आप एक पर्टिकुलर ब्रांच ओपन कर सकते हो जहां पर आप ये सारी चीज़ें कर सकते हो, ठीक है, कंपनी ओपन कर सकते हो। ये सारा आपका मैं फ्यूचर से रिलेटेड लेकर चल रहा हूं। और मुझे देखिए, मुझे सिर्फ बंदे चाहिए, मुझे सिर्फ एक कम्युनिटी चाहिए, और मुझे चाहिए कि मेरे पास एक ऐसा ग्रुप ऑफ पीपल हो जो मेरे को बहुत अच्छे से सपोर्ट करे। मुझे कहीं डाउट आ जाए, मैं आप लोगों को बता दूं फ्यूचर एंड ऑप्शंस में मेरा हाथ इतना अच्छा नहीं है, तो अगर मेरे को किसी से रिलेटेड से डाउट है, किसी को आता है, तो वो प्लीज़ अपने क्वेश्चन पुट आउट करे। तो ये सारी चीज़ें अगर हम मिलके करेंगे ना तो डेफिनेटली हम बहुत बढ़िया ऊपर निकल सकते हैं और आप समझ ही सकते हैं। तो इसी के साथ मैं वीडियो को एंड करता हूँ, वीडियो लंबी हो गई है, तो हमारी जो नौ बीस पे वीडियो आएगी जो भी कल टुमारो स्टॉक से रिलेटेड है उसको भी हम देख सकते हैं, ठीक है। सो इसी के साथ मैं मिलता हूँ अगली वीडियो पे। जो भी डाउट्स है कमेंट सेक्शन पे भर दीजिए, अभी आपके पास टाइम है, इसी वीडियो पे टाइम है। कोई नए फीचर्स ऐड और करवा सकते हो कि मैं ये भी नई चीज़ लेकर आ सकता हूँ जो आपको बेनिफिट दे सकती है, तो वो भी कमेंट सेक्शन के अंदर बताओ। शेयर करो वीडियो को, लाइक करो, मुझे पता चले। और गाइस फिफ्टी थाउजेंड मेरे सब्सक्राइबर्स कंप्लीट होने वाले हैं और बस दो सौ में दो सौ सब्सक्राइबर्स और ज्वाइन करने के लिए रहते हैं, तो मैं प्लीज़ कहूँगा कि आप लोग दो सौ सब्सक्राइबर्स अगर आप लोग नए हैं तो ज्वाइन करिए और सब्सक्राइब करिए। और मैं चाहूँगा कि जितने भी फिफ्टी थाउजेंड हैं, मुझे नहीं पता कि फिफ्टी थाउजेंड सब्सक्राइबर्स हैं तो वीडियोस कितनी देखते हैं, दस बीस हज़ार लोग ही वीडियोस देखते होंगे, पर मैं चाहूँगा कि सब लोग एक साथ जुड़ें, तो ये जो ग्रुप बना हुआ है ना, जो सब्सक्राइबर्स का ग्रुप बना हुआ है, वो डेफिनेटली ऊपर तक पहुंचेगा। सो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो पे, साइनिंग ऑफ।